फॉर्म में लोटे विराट अब लेंगे सन्यास T20 वर्ल्ड कप के बाद एक फॉर्मिट को कहेंगे टाटा बाई बाई एक बयान ने विराट के सन्यास को दे दी हवा अब आगे क्या होगा ये किंग कोहली जाने नवस्कार में हूँ आपके साथ रोहर एश्या कप में शांदार तरीके से फॉर्म में वापस आने के बाद विराट कोहली ने शतक भी लगा लिया और धाई साल से शतकों का सूखा जो चल रहा था उसे खत्म भी कर दिया लेकिन विराट कोहली अपने उस अंदाज में नजर नहीं आए जिस अंदाज में उनके पैर हमें साच चलते थे तो इसलिए अब कहा जा रहा है कि विराट कोली T20 विश्कप में खेलने के बाद एक फॉर्मिट को अलविदा कह देंगे और वो होगा T20 मुकाबला जी हाँ विराट T20 से सन्यास लेने वाले हैं ऐसे बयान अब दिये जा रहे हैं और लगातार ये बयान सामने भी आ रहे हैं आपको बता दें कि पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाश शोय बक्तर ने एक बयान दिया है जिसके बाद से अब ये चर्चा होने लगी है कि क्या विराट कोली वाकई में T20 विश्कप के बाद सन्यास ले लेंगे श्रेवक्तर का ये बयान बताता है कि विराट कोली के रफलेस्स अब उस तरीके से नहीं चल रहे हैं जिसके लिए वो जाने जाते थे इसलिए अगर T20 फॉर्मेट वो छोड़ते हैं तो टेस्ट और वंडे में वो लंबे वक्त तक क्रिकेट खेल सकते हैं इसके अलावा तमाम और देगुजों का भी यही कहना है लेकिन विराट कोली की फिटनेस कहती है कि वो अभी तीनों फॉर्मेट खेलने के काबिल है कि अभी वो खत्म नहीं हुए हैं और लंबे वक्त तक क्रिकेट खेलने वाले हैं फिलाल देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है और T20 विश्ट कप के बाद कस्वीरे किस तरीके से विराट कोली साफ करते हैं क्या वो T20 से सन्यास लेते हैं या फिर तीनों पॉर्मेट में खेलना जारी रखते हैं